Brought to you by itel and Haier.
पूरी हिप हॉप कम्युनिटी इन दिनों सिर्फ एक ही चीज के बारे में बात कर रही है, वो है rohan cariappa versus MTV Hustle. कौन है रोहन, mtv hustle ने इनको कॉपीराइट स्ट्राइक क्यों भेजी और Badshah, Raftaar जैसे आर्टिस्ट रोहन के बारे में क्या लिख रहे हैं, सब जानेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद।
Better stick around. If you want it, you gotta prove it. Like we do it.
मैं इस बारे में ट्वीट नहीं कर रहा हूं, इसका यह मतलब नहीं है कि मैं इस इशू को रिसॉल्व करने के लिए काम नहीं कर रहा हूं। rohan cariappa परिवार है, ये ट्वीट किया रैपर और पूर्व क्लाइंट Badshah ने। Raftaar ने भी इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाई और लाइव आने के बारे में बताया, साथ ही टैग किया mtv hustle और rohan cariappa को और धैर्य रखने को कहा। mtv hustle आपको नहीं पता तो आपको बताते चलें कि हसल एमटीवी इंडिया पे आता है। इंडियन हिप हॉप और रैप का रियलिटी शो है। आसान भाषा में समझ लीजिए कि रैप करने वालों का इंडियन आइडल है। इसका चौथा सीजन चल रहा है। अब आते हैं rohan cariappa पर। और रोहन कंटेंट क्रिएटर हैं, हिप हॉप और डीएचएच के अराउंड कंटेंट बनाते हैं। इनके YouTube channel rohan cariappa DHH पर 2.65 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। रोहन देसी हिप हॉप आर्टिस्ट की लिरिक्स को ब्रेक डाउन करते हैं। इसके अलावा हिप हॉप में क्या चल रहा है, अच्छा या बुरा, सब के बारे में बात करते हैं। इसी क्रम में रोहन ने कई वीडियोज हसल पर भी बनाए। ये बेसिकली वीडियोज हसल के रिव्यू थे, मगर अब ऐसा बताया जा रहा है कि हसल की टीम ने रोहन के चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक दे दी। ट्विटर पर दो स्क्रीनशॉट दिखे जो रोहन की इंस्टाग्राम स्टोरी से आए थे। इन स्क्रीनशॉट्स में आप देख सकते हैं कि कैसे रोहन बता रहे हैं कि उनके वीडियोज पर कॉपीराइट स्ट्राइक भेजी जा रही है। एक और स्क्रीनशॉट दिखता है जिसमें रोहन बताते हैं कि उनका चैनल 7 दिसंबर को डिलीट कर दिया जाएगा। इसके बाद ट्विटर पर ट्रेंड करने लगता है हैशटैग AsliHipHopOnHustle। कुछ और स्क्रीनशॉट और सामने आए जिसमें लोगों को इस टैग पर ट्वीट करने के पैसे देने की बात की गई। इसके बाद ट्विटर पर hashtag ShameOnMTVHustle भी ट्रेंड करने लगा। क्रोनोलॉजी समझे ना आप। इसके बाद कई सारे हिप हॉप आर्टिस्ट सामने आए और रोहन को सपोर्ट किया उन्होंने। इस लिस्ट में KRSNA, यंगस्ता, 47, KARMA, रागा, यशराज, Raftaar जैसे और भी कई आर्टिस्ट शामिल हैं। Raftaar जो हसल के जज भी हैं, वो इंस्टाग्राम पर लाइव भी आए, जहां उन्होंने कहा कि जितना हसल ज़रूरी है उतना ही रोहन भी। Raftaar कह रहे थे कि हमें मिडिल ग्राउंड खोजना पड़ेगा। पूरा वीडियो आप Raftaar के इंस्टाग्राम पर जाकर देख सकते हैं। और हाँ, इन सब के बारे में खोजबीन करते हुए ये भी पता चला कि रोहन पहले हसल के साथ काम भी कर चुके हैं। अब इस पूरे मामले में क्या होता है ये जानने के लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा। समय ही बताएगा कि आगे क्या होता है। शो में आगे बढ़ते हैं, सटायर वाली सुर्खियों की ओर चलते हैं। एक पॉडकास्ट में बिल गेट्स ने कहा कि भारत इस समय चीजों को आजमाने वाली प्रयोगशाला की तरह है।
बात आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चली गई, लोग भड़क गए, उनको सुना दिया। बात में थोड़ी सच्चाई भी हो सकती है, बशर्ते उनको समझ में आ जाए कि डॉली से उन्हें चाय पिलवाना भारतीयों का प्रयोग था या संयोग। नितिन गडकरी ने कहा कि उन्हें दिल्ली में रहना पसंद नहीं है। बताया कि मुझे यहाँ के प्रदूषण के कारण संक्रमण हो जाता है। सही बात है Gadkari ji, Delhi environment is taking a toll on our health. उन्होंने कहा हर बार मैं दिल्ली आता हूं तो ऐसा लगता है कि यहाँ नहीं आना चाहिए क्योंकि यहाँ पर इतना भयंकर प्रदूषण है। वो समझे नहीं, ये दिल्ली वालों की साजिश है। हवा इतनी खराब कर दो कि कोई दिल्ली आना ही ना चाहे, पीएम बनकर भी। दुनिया भर में अपने रिटायरमेंट की खबरें चलवाने के बाद विक्रांत मैसी ने कहा है कि वो रिटायर नहीं हो रहे हैं, सिर्फ ब्रेक लिया है। इनके कंफ्यूजिंग इंस्टा पोस्ट से ज्यादा सीधी तो उस अर्थशास्त्री की बात थी जिसने कहा था महंगाई नहीं बढ़ी है, चीजों के दाम बढ़ गए हैं। महाराष्ट्र में 11-12 दिन से सीएम के नाम पर चल रहा सस्पेंस आखिरकार खत्म हुआ। भाजपा वालों ने सर्वसम्मति से देवेंद्र फडणवीस का नाम चुना। जितनी लाइव कवरेज, फुटेज और सस्पेंस सीएम के नाम पर चला है, अगली बार से इसे यूट्यूबर्स की भाषा में फेस रिवील भी कहा जा सकता है। वैसे ये बात भी आई कि वो कल मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे साढ़े पांच बजे शाम को। महिंद्रा ने इलेक्ट्रिक कार लॉन्च की, महिंद्रा बी सिक्स ई। इसके बाद एयरलाइन कंपनी इंडिगो ने महिंद्रा को ट्रेडमार्क के उल्लंघन के लिए कोर्ट में घसीट लिया है, क्योंकि इंडिगो सिक्स ई ब्रांड के अंडर सर्विस देती है। एक और लफड़ा लोडिंग है। मैं होता तो विवाद बढ़ाने के लिए कार को इंडिगो रंग में निकाल देता। भव्या छाबरा नाम के हैंडल से आया बहुत प्यारा वीडियो। दूल्हा नाच रहा है, बाराती नाच रहे हैं, साथ ही सुंदर कपड़ों में एक कुत्ता नाच रहा है या नाच रही है। बहुत ही प्यारा वीडियो है, आप देखिए। Social List में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज है एक सुंदर सी कहानी। हर इंसान इन दिनों इन्वेस्ट करने की बात कर रहा है। मैं टॉफी भी खाने जाता हूं तो कोई कह जाता है कि आज अगर तुम ये टॉफी ना खाओ और ये पैसा इन्वेस्ट कर दो तो आज से 10 साल बाद शाहरुख का बंगला खरीद सकते हो। इन्वेस्ट करना बहुत जरूरी है। रेड फ्लैग्स के जीवन में कमी है, इसलिए क्यों ना पोर्टफोलियो को ही लाल रंग से रंग दे। पूरा देश इन्वेस्ट कर रहा है, ऐसे में एक अलग सा इन्वेस्टमेंट दिखा। रेडिट में एक यूजर ने बिना जाने ही अपने बैग और किताब में कुछ पैसे इन्वेस्ट कर दिए, फिर भूल गए। अब हुआ ये कि उनको अचानक से ये पैसे मिल गए। यूजर को बैग की सफाई के वक्त ये पैसे मिले जिसके बारे में उनको पता ही नहीं था। वो खुश हुए क्योंकि खुशियां बांटने से बढ़ती हैं, इसलिए बात रेडिट पर पहुंच गई। लोग वहां खुश हुए, हमको दिखी, हमने आपको बता दी। यही काम है हमारा। बाकी आज के शो में इतना ही, चलते हैं, टाटा।